Hello everyone, welcome to IndiaBuddy. आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल india buddy में। स्टूडेंट्स, मैं जानता हूं कि खासकर इंडिया में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आउट हो गए कि उनके इंडिविजुअल स्टेट में क्या होगा या कोई सीबीएसई और आईसीएसई वाला है तो उनका क्या होने वाला है। तो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि क्या-क्या अपडेट है किसी भी स्टेट के हिसाब से। एंड जिस स्टेट का अगर मैं नाम नहीं ले रहा हूं तो वहां पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो स्टेट्स अपने स्टैंड क्लियर नहीं कर रहे हैं। पहले मैं इस चीज़ को स्टार्ट करने के पहले आपको कुछ थोड़ा एक बेसिक आइडिया दे दूं। देखिए, टेंथ स्टैंडर्ड के लिए अगर आप देखोगे तो हर जगह पे पेपर कैंसिल फटाफट हुआ, जैसे सीबीएसई ने कैंसिल किया। लेकिन उसके बाद अगर आप देखोगे सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर आरोप भी बहुत ज़्यादा लगाए गए कि आप पेपर कैसे कैंसिल कर रहे हो, आपका कुछ प्लानिंग नहीं है। बहुत सारे अगर आप देखोगे जो नॉन बीजेपी खासकर जो पार्टीज थी उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर आरोप लगाया। सिमिलरली अगर देखा जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको लीडरशिप भी प्रॉपरली नहीं किया, जिसके कारण बाकी सारे स्टेट्स जो थे उनके बहुत सारे पॉइंट्स थे जिनको कंसीडर करना चाहिए था। तो इसमें अगर आप देखते कि जो टेंथ का हुआ या ट्वेल्थ का बोर्ड एग्जाम, इसमें खासकर एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि opposition as well as centre party सबको मिलकर एक अच्छे से डिस्कशन करना चाहिए था। लेकिन जब डिस्कशन हुआ भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए तो वहां पे भी अगर आप देखोगे पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा हुई कि सब सोच रहे थे कि कैसे हम एक दूसरे को टैकल करें। यहाँ पे तो एजुकेशन में भी पॉलिटिक्स डाल दिया गया है। तो इसीलिए बहुत सारे स्टेट्स ने और जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक अच्छा मतलब उन्होंने बोला कि अगर आपको पॉलिटिक्स ही करना है तो उन्होंने बोला आप अपने अपने स्टेट का खुद से डिसीजन लीजिए। मतलब अब यहाँ पे क्या कर दिया कि जो स्टेट जो सोचता था कि हम जो भी आरोप रहेगा वो सेंट्रल गवर्नमेंट के ऊपर लगाएंगे, तो अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो बोला कि आप अपना अपना हैंडल कीजिए। तो अब यहाँ पे हो क्या रहा है कि जो स्टेट्स है वो भी अपने आप को प्लान नहीं कर पा रहे, क्योंकि उनको क्या लग रहा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें बना के देगी, हमको सिर्फ उस पर लागू करना है, सिर्फ थोड़ा बहुत पॉलिटिक्स करना है। लेकिन अब वो उस चीज़ के लिए फंस गए। तो इसीलिए सब स्टेट्स क्या बोल रहे हैं, हम एक हफ्ते में बताएंगे, हम दो हफ्ते में बताएंगे, हम कोविड केसेस कम होंगे तब बताएंगे पेपर क्या करना। तो ये एक पहले बैकग्राउंड मैंने आपको बताया। अब हम स्टार्ट करते हैं कि एक एक स्टेट से चालू करते हैं। महाराष्ट्र के स्टेट से। महाराष्ट्र में आपको मालूम होगा कल ही टेंथ के ऊपर तो अच्छे से अपडेट आ गया। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के लिए जो अपडेट है वो करीबन थर्टी फर्स्ट मई तक आएगा स्टूडेंट्स, ठीक है, फर्स्ट जून थर्टी फर्स्ट मई तक आएगा। I know students आप बोल रहे हो कि बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है, लेकिन महाराष्ट्र के स्टूडेंट्स के लिए बहुत पॉजिटिव अपडेट है कि महाराष्ट्र में जो नॉर्मल जिस हिसाब से पेपर होते थे हर साल बोर्ड एग्जाम के, उस हिसाब से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के नहीं होंगे। ये लगभग हंड्रेड परसेंट तय हो गया, अनलेस उसको अगर हाई कोर्ट में कोई उसको चैलेंज करे और अगर हाई कोर्ट में जो सामने जिसने चैलेंज किया वो जीत जाए, तब शायद नॉर्मल पेपर हो सकता है। नहीं तो एजुकेशन मिनिस्टर एंड सीएम साहब ने एक बहुत अच्छा माइंडसेट बना दिया है कि कोविड केसेस बहुत ज़्यादा है तो बच्चों को खासकर बाहर नहीं निकलना चाहिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज।
नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं कि अलग राज्य को कि इसके बाद कौन सा राज्य आएगा। तो इसके बाद जो बात होगा वो होगा गुजरात का। देखिए, गुजरात एकमात्र ऐसा राज्य बना कि जिसने बोला है कि मैं जुलाई फर्स्ट से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का पेपर लूंगा, टेंथ का कैंसिल कर दिया लेकिन इनका जुलाई फर्स्ट से लेंगे। उन्होंने कंडीशन रखी है कि हम इतना अच्छा प्रिपरेशन करेंगे कि हम एक क्लासरूम में ट्वेंटी स्टूडेंट्स रखेंगे एंड बाकी सारे सिस्टम्स बताए, हम पूरा प्रिकॉशंस लेंगे। मैं गुजरात गवर्नमेंट से ये चीज़ पूछना चाहता हूँ, अगर ये सारा प्रिकॉशंस आप ले रहे थे तो फिर आपको टेंथ का पेपर लेने में क्यों डर लग रहा था? वहां पे आपने क्यों बोल दिया कि कोविड केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं तो पेपर कैंसिल करना चाहिए? अगर आप प्रिकॉशन ले रहे थे तो आपको टेंथ का भी पेपर लेना चाहिए था। मतलब आप डबल स्टैंड खेलते हो, एक तरफ आप देखते हो कि हाँ चलो टेंथ का पेपर कैंसिल किया तो टेंथ में हम कैंसिल कर देंगे और ट्वेल्थ का पेपर नहीं कैंसिल हो रहा है तो हम उसको नहीं कैंसिल करेंगे। मतलब आप सेंटर जिस हिसाब से चल रहा है उसे। तो पॉलिटिक्स एंड बच्चों की लाइफ में बहुत फ़र्क होता है, इस चीज़ को मैं हमेशा एक रिक्वेस्ट करता हूँ। सो, गुजरात के स्टूडेंट्स के लिए जुलाई वन बोला है स्टूडेंट्स, बट जिस हिसाब से केसेस देखिए कम ज़्यादा हो रहा है, फ्लक्चुएट हो रहा है। कुछ लोग क्या बोल रहे हैं केसेस कम आ रहे हैं लेकिन वो फ्लक्चुएट भी हो रहे हैं। एक केस कम हो रहा है कोविड का तो फिर उसके कारण ब्लैक फंगस, येलो फंगस, ये सारी चीज़ें आने लगी है, तो ये भी एक इम्पैक्टिंग रहेगा। तो स्टूडेंट्स मैं एक चीज़ बताऊँ, जुलाई फर्स्ट आपको डेट तो दिया है बट आपको एक्चुअली 15 जून तक मालूम पड़ेगा कि आपका पेपर होगा कि नहीं होगा, क्योंकि केसेस उसके हिसाब से आपको पता चल जाएंगे। तो गुजरात के स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा बहुत रुकना पड़ेगा। लेकिन मैं एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, मैं सभी states के लिए बताना चाहता हूँ कि आज मैं प्रेसिडेंट साहब को पूरा अपडेट देने वाला हूँ। एंड मैं शायद अगर देखोगे तो मैं कुछ समय के लिए बीच बीच में आपको वीडियोस डालता रहूंगा, लेकिन मैं बहुत साइलेंटली बहुत बड़े बड़े अथॉरिटीज से मैं बात कर रहा हूँ, मेरे बहुत ज़्यादा पहचान के लोग हैं तो मैं सबसे बात कर रहा हूँ और जितनी पॉसिबिलिटी होगी अलग अलग स्टेट के हिसाब से मैं उसमें पूरी मेहनत करूंगा। एंड ऐसा भी हो सकता है कि आपको कमिंग वीक में बहुत ज़्यादा, जैसे आपको लगता होगा कि यहाँ पे पेपर हो रहा है, फिर अचानक मालूम पड़ेगा कि अब नहीं हो रहा है, तो ये सारी सिनेरियोज भी हो सकती है, क्योंकि मैं अंदर ही अंदर अब बहुत ज़्यादा इस चीज़ को फाइट करने वाला हूँ। तो ये चीज़ मैं आपको बता दूं, क्योंकि अथॉरिटीज़ के लोग हैं उनसे मेरे को बात करनी है, वो कभी भी अपने आप को डिस्क्लोज नहीं करते एंड मैं भी नहीं करना चाहता, तो मैं सबसे बात करता हुआ रहूंगा। सो, गुजरात के स्टूडेंट्स के लिए था। बंगाल के स्टूडेंट्स के लिए, जो वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट, उनके लिए मैं बता दूं कि ममता बनर्जी मैडम ने बोला है कि कल के न्यूज़ में भी ऐसा आया था कि वो बोल रहे हैं कि ट्वेल्थ का पेपर हम जू, जुलाई एंड में लेंगे एंड टेंथ का पेपर हम मिड ऑफ अगस्त में लेंगे, ऐसा बोला है। कुछ प्लान नहीं है, मतलब समझ गया कि फिलहाल के लिए टाल दिया, चलो आगे बढ़ो, हमने बताया ना जब जुलाई आएगा तब फिर से वापस क्वेश्चन पूछना। तो ये तो एक अलग ही चीज़ है कि अगर आप कुछ है तो आप कुछ प्लान बताओ कि हाँ इस समय मैं पेपर लूंगी तो इस समय तक तुम्हारा हॉल टिकट आएगा, इस समय तुम्हारा नोटिफिकेशन नहीं। तो जो बंगाल के भी स्टूडेंट्स हैं उनको उस चीज़ की, वेस्ट बंगाल के खासकर उनको इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि पेपर होगा कि नहीं होगा। देखिए उन्होंने सिर्फ फिलहाल के लिए टाल दिया है कि चलिए, जैसे महाराष्ट्र में बोल दिया गया था मई एंड में लिया जाएगा, और अब क्या हो रहा है, पेपर कैंसिल हो रहा है, लगभग ऑलमोस्ट तय हो चुका है। तो वैसे बंगाल के स्टूडेंट्स को अभी फिलहाल ममता बनर्जी मैडम ने बोला कि ठीक है हम करते हैं, लेकिन वो आगे जो है चांसेस आया कि केसेस कम अगर उस समय वो पेपर लेंगे तो फिर जेई और नीट का पेपर कब होगा, मतलब आप समझ रहे हो, तो उनको काफ़ी ज़्यादा फोर्स होगा और फाइनली वो राउंड अप मारने वाले। तो जो लोग बोल रहे हैं ना हम जुलाई के एंड में देखेंगे या हम अगस्त में देखेंगे, सितंबर में देखेंगे, तो मान लो सिर्फ वो फिलहाल के लिए हटाए हैं, बाद में पेपर नहीं होने वाला है। गुजरात में एक चीज़ और भी बोला कि जो स्टूडेंट्स फर्स्ट जू-, फर्स्ट जुलाई को पेपर नहीं दे सकते उनको 25 दिन के बाद वापस मौका मिलेगा। मतलब क्या, आप फिर से पेपर कंडक्ट करवाओगे? अजीब है यार, अजीब है। ममता बनर्जी को जो वेस्ट बंगाल के थे उनको 3 ऑप्शन दिया गया था। एक बोला गया था कि आ, इसमें बोला गया था कि पेपर को कैंसिल कर दो, बाकी लेकिन जो एक इंपॉर्टेंट उसमें बोला जाता है उसमें बोल रहा है कि क्वेश्चन पेपर स्टूडेंट्स को ऑनलाइन भेज दो और वो होमवर्क की एग्जाम घर से लिख के लेके आएंगे, मतलब छत्तीसगढ़ वाला नियम कर रहे थे। लेकिन ममता बनर्जी ने बोला अभी हम फिलहाल नहीं सोचेंगे, हम जुलाई में सोचेंगे, ठीक है। अभी अभी वहाँ पे इलेक्शन भी हुआ है तो मोस्टली बहुत सारे दूसरे दूसरे काम भी है। तो आसाम के स्टूडेंट्स के लिए यही है कि आसाम की गवर्नमेंट ने बोला कि हम टेंथ एंड ट्वेल्थ के लिए अनाउंस करेंगे, लेकिन हम पूरा मेथोडोलॉजी के साथ। तो यहाँ पे एक अच्छी चीज़ है कि थोड़ा टाइम ले रहे हैं लेकिन करने वाले, लेकिन इस टाइम में स्टूडेंट्स का स्ट्रेस बढ़ेगा। तो यहाँ पे आसाम क्या कर रहा है मालूम है, सीबीएसई का बस इंतजार कर रहा है। 1 जून के बाद बहुत लोग अपना अपना डिसीजन बदलने वाले हैं, कोई भी स्टेट हो वहाँ पे बदलने वाले हैं। तमिलनाडु के केस में क्या हो रहा है कि तमिलनाडु ने टेंथ का पेपर जो है वो कैंसिल कर दिया, लेकिन ट्वेल्थ का पेपर वो कंडक्ट करवाना चाहते हैं, लेकिन उसका कैसे करना है क्या करना है वो अभी तक डिसाइड नहीं किया है। मतलब ये बोल रहा है कि सिचुएशन के ऊपर हम देखेंगे, हम वहाँ पे सोचेंगे। मतलब मैं बोल रहा हूँ ना स्टूडेंट्स ये सिर्फ बगाए, ये जितने भी बोल रहे हैं ना हम सोचेंगे सोचेंगे, ये सभी का पेपर कैंसिल होने वाला है, ठीक है। मतलब नॉर्मल यूजुअल पेपर नहीं होगा, इंटरनल असाइनमेंट या कुछ उसके ऊपर। पंजाब ने टेंथ का पेपर तो कर दिया, रिजल्ट भी लगा दिया, ट्वेल्थ के पेपर को पोस्टपोन किया है, बट मोस्ट प्रोबेबली पंजाब के भी पेपर जो है वो कैंसिल होंगे, होंगे उसके चांसेस हैं। तेलंगाना के केस में क्या है, टेंथ के पेपर कैंसिल कर दिए गए हैं एंड ट्वेल्थ के पेपर पोस्टपोन किए गए हैं। ऐसा बोला जा रहा है कि वो जो पेपर हो गए वो मिड जुलाई या सितंबर तक हो सकते हैं। मिड जुलाई एंड सितंबर, आप समझ रहे हो, मिड जुलाई सितंबर, सितंबर में पेपर लोगे, अक्टूबर में रिजल्ट लगाओगे तो जेई और एडमिशन और ये सब कहाँ पे जाएगा, ये भी जाने वाला है, आप टेंशन मत लीजिए, ये भी जा। This shows, जो सब बोल रहे हैं ना कि हम पोस्टपोन किए, this shows lack of decision making, ठीक है। अगर लैक ऑफ डिसीजन, आप कुछ लोग बोलेंगे हमारे पास वो पावर है हम डिसीजन कर सकते हैं, यस, तो आपका फिर लैक ऑफ फोकस, आप प्रॉपरली एक एक चीज को मैनेज नहीं कर पा रहे, बस ये सरकाए जा रहे हैं। ये जितने भी बोल रहे हैं ना पोस्टपोन, जिन्होंने डेट नहीं दिया ना, ये सब कैंसिल होने वाले स्टूडेंट, टेंशन मत लेना इसका। फिर हम बात करने वाले हैं कर्नाटक के केस में। कर्नाटक के जो एजुकेशन मिनिस्टर है सुरेश कुमार, वो बोल रहे हैं कि पेपर तो लेना जरूरी है, क्लास ट्वेल्थ के हम कुछ दिन में बताने वाले हैं, ठीक है, वो बताने वाले हैं, वो भी सेंटर का इंतजार कर रहे हैं कि कब होगा। ओडिशा के केस में क्या है कि ओडिशा में अगर आप देखोगे कि तूफान चल रहा है, बट ओडिशा का जो पेपर है, मुझे जहां तक लग रहा है कि ओडिशा के पेपर के जो भी डिसीजंस रहेंगे ना, वो भी लगभग अगर देखा जाएगा तो कैंसिल की तरफ ही बढ़ रहे हैं।
ठीक है, तूफान है, उसके बाद उसको मैनेज करना, फिर से वापस पेपर कंडक्ट करना, वहाँ पे चांसेस बहुत आ, कम है। उत्तर प्रदेश की मैं बात करूंगा, उत्तर प्रदेश में बोला जा रहा है कि जो उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम है उन्होंने बोला है कि जो हमने पेपर्स है हमने बहुत सारे उसको बना दिए हैं, अब हमको तकलीफ ये है कि हम उस पेपर्स को री रीयूज़ नहीं कर सकते, हम पेपर कंडक्ट करवाएंगे। वो एग्जाम्पल दे रहे हैं कि हमने पंचायत का इलेक्शन करवाया तो इसीलिए हम पेपर भी करवा सकते हैं और हम रिजल्ट भी ला के दे सकते हैं। तो I would suggest कि मतलब वो ईगो फैक्टर ना लेके आए कि हाँ हमने एक चीज़ किया तो हम दूसरे चीज़ में भी सही करेंगे। विराट कोहली अगर एक मैच जीतता भी है तो ज़रूरी नहीं कि विराट कोहली नेक्स्ट मैच में सेम रन बनाए। आप समझ रहे हो, it very, इसकी सिचुएशन के हिसाब से वेरी होता है। So you have to be very smart thinking में। तो यहाँ पे वो चीज़ उस चीज़ में मैं ऐड करना चाहता हूँ। राजस्थान के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, खासकर राजस्थान वाले पूछे थे क्या राजस्थान गवर्नमेंट अपनी बात अभी तक क्लियर नहीं किया है। मुझे जहाँ तक राजस्थान की बात लगती है वहाँ पे मुझे डिसीजन से ज़्यादा पॉलिटिक्स बहुत ज़्यादा लग रहा है कि टारगेट जो है वो सेंटर की तरफ है, स्टूडेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं आ रहा है। ये जो एक ओवरऑल ऐसा डिसीजन देखने को मिल रहा है। एंड अभी आप कोई दूसरे स्टेट के लोग जिनके बारे में मैंने अभी तक नहीं बताया, तो आपके लिए एकदम मैं क्लियर बोलता हूँ कि आपके स्टेट ने अगर वो न्यूज़ में नहीं आया तो आपका स्टेट उस चीज़ पर डिसीजन ही नहीं ले रहा है, they are just waiting. तो आपका डिसीजन जो होगा वो एक जून के बाद ही होने वाला है। तो ये पूरी अपडेट थी स्टूडेंट्स। आपको मैं बोल रहा हूँ ना, मेजॉरिटी केसेस में जो पेपर है वो रेगुलर वे से हट जाएगा, वो कैंसलेशन या अल्टरनेटिव की तरफ ही जाएगा। बट हाँ, फिलहाल आपको थोड़ा बहुत टांग दिया गया, इस चीज़ को आप मान के चले आपको लटका दिया गया। ओके सो स्टूडेंट्स, यही चीज़ मैं बोलना चाहता था, आपको डीमोटिवेट नहीं होना। अब IndiaBuddy इंटरनल बेसिस पे बहुत ज़्यादा अंदर ही अंदर वो फाइट करेगा, बहुत हाई लेवल अथॉरिटी से पहुंचने वाला है, तो वो सारी चीज़ें क्या आपको उसका रिजल्ट आपको दिखने लगेगा सामने कमिंग वीक में। सो इस चीज़ को आप मान के चलिए स्टूडेंट्स कि मैं बहुत ऊपर हाई लेवल तक मैं इंटरनल बात करने वाला हूँ। So thank you very much for watching IndiaBuddy. जय हिंद।